नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। देश की अदालतों ने यह फैसला कर लिया है कि हिंदुस्तान में ये जितने भी बाचाल किस्म के नेता हैं, जो चुनावी रैली में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मीडिया में तरह-तरह के अफवाह और गंदी भाषा बोलकर अपने पॉलिटिकल अपोनेंट्स पे जो हमला करते हैं, उनको सीधा किया जाएगा अब अदालतों के द्वारा। आज एक बड़ा फैसला आया है और बहुत जरूरी फैसला आया है, और यह फैसला ऐसा है कि जिसे आप सुनेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। अभी हाल में ही एक केस चल रहा था मुंबई के अंदर, जिसमें ये उद्धव ठाकरे के सबसे बड़े सलाहकार, जिसकी वजह से उद्धव ठाकरे की राजनीति गर्त में चली गई, जो अपने बयानों के लिए पूरे देश भर में जाना जाता है कि ये रोज बकवास करने के लिए मीडिया में आ जाता है। ये उखाड़ दिया एडिटर, पता नहीं कैसे एडिटर बना दिया इसको, इसकी भाषा इतनी खराब है। उनको 15 दिन की सजा मिली है। किस लिए? यही बकवास करने की वजह से। अभी अभी खबर आई है कि मुंबई की अदालत ने Sanjay Raut को पनिशमेंट दिया है। क्या खबर है जरा देखिए। Sanjay Raut, Rajya Sabha MP and leader of Shiv Sena UBT, has been convicted of defamation case and sentenced to 15 days in jail. Metropolitan Magistrate in Mumbai's Mazgaon has also fined Mr. Raut 25,000 rupees in the case registered in on a complaint by BJP leader Kirit Somaiya's wife, Dr. Medha Kirit Somaiya. MedhaSomaiya had filed a petition against Mr. Raut, accusing him of making baseless and defamatory allegations that she and her husband were involved in a 100 crore scam related to the construction and maintenance of public toilet at Mira Bhayandar. The statement made by the accused to the media are per se defamatory. The sentence has been made to malign my character in eyes of the general public, the complainant said. नप गए। ये रोज सवेरे सवेरे मुंबई में कुछ नेताओं की आदत है कि रोज सवेरे सवेरे मीडिया वालों को फोन करके बुलाते हैं, टेबल पे बैठ जाते हैं और कुछ बयान दे देंगे और कंट्रोवर्सी क्रिएट कर देंगे। नेतागिरी चमकते रहनी चाहिए। ये फैसला ये दिल्ली में बहुत सारे लोगों को अब थरथराहट, कपकपी, कलेजा भारी पड़ रहा होगा। एक और भागा है सीधे सुप्रीम कोर्ट। ये हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल अरविंद केजरीवाल, और ये जो क्या कहें इसको, टेम्पररी सिलेक्टेड और ये जो डोरमेट किस्म की जो मुख्यमंत्री बनी है, ये सब भागे हैं आज सुप्रीम कोर्ट डर के मारे, क्योंकि इन लोगों ने भी चुनाव के दौरान इस तरह का बयान दिया था। क्या कहा था कि ये BJP वाले ये अग्रवाल समाज के लोगों का वोटिंग लिस्ट से नाम हटवा रही है। बड़ा बवाल करवाया था, चले गए बब्बर साहब और ये इधर उधर हाईकोर्ट ये गए थे। हाईकोर्ट ने कहा कि नहीं, ये तो शरारत है, छोड़ा नहीं जाएगा। इस तरह के तमाम बहुत सारे केसेस हैं अभी, और ये अच्छी बात है कि अदालत इन सब के ऊपर संज्ञान ले रही है और इस तरह के बयान देकर लोगों को अफवाह में डालने वाले, भ्रमित करने वाले नेताओं के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। ये आतिशी मार लेना और अरविंद केजरीवाल ने क्या कांड किया है आज। Former Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal and the current Chief Minister Atishi have approached the Supreme Court to contest a ruling by the Delhi High Court regarding a defamation case. The case stems from remarks made by Kejriwal concerning the exclusion of Agrawal community from electoral roll. The Delhi High Court had previously refused to dismiss the defamation lawsuit filed by BJP leader Rajiv Babbar against Kejriwal and other Aam Aadmi Party AAP leaders. The court stated that the allegation made by AAP against the BJP were defamatory and aimed at tarnishing the saffron party's reputation for political gain. बड़ी दिक्कत हो जाएगी भाई अगर हाईकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और लोअर जुडिशरी नेताओं को झूठ बोलने के ऊपर पनिशमेंट देना चालू कर जाए तो सबसे पहले तो केजरीवाल की करियर खत्म, क्योंकि यह आदमी तो he is a pathological liar. पांच सेंटेंस में तीन सेंटेंस झूठ बोले बिना इसकी राजनीति चल ही नहीं सकती। दुनिया में कई सारे नेता हैं जो अनइन्फॉर्म लोगों को, जिनके पास जानकारी नहीं है, उनको बेवकूफ बनाते हैं। ये सब हर पॉलिटिकल पार्टी, चाहे कांग्रेस हो, BJP हो, सारे लोग बेवकूफ बनाते हैं, झूठ बोलते हैं। लेकिन केजरीवाल की खासियत यह है कि यह पढ़े लिखे लोगों को बेवकूफ बना देता है। पढ़े लिखे लोग इसके जालसाजी में फंस जाते हैं और गुणगान करने लगते हैं। ये ऐसा झूठा व्यक्ति है। दिक्कत क्या है कि हिंदुस्तान की जो मीडिया है, यह अभी खजाना खुलेगा इलेक्शन तक। पंजाब और दिल्ली सरकार, दिल्ली में चुनाव है, अभी मुख्यमंत्री बनाया गया है, किस लिए? क्योंकि केजरीवाल तो कैबिनेट मीटिंग बुला नहीं सकता था। अब कैबिनेट मीटिंग होगी और किस किस मीडिया के लिए कितना कितना पैसा खर्च करना है, सरकार का खजाना तो खाली करना पड़ेगा ना। और ये मीडिया वाले उस खजाने, उस पैसे, उस एडवर्टीजमेंट के चक्कर में इसकी हकीकत कभी नहीं बताएंगे। ये बात तो बहुत ही सिंपल है।
कि भाई आपने अफवाह फैला दिया कि अग्रवाल कम्युनिटी के लोगों का जो है नाम जो है इलेक्टोरल रोल से बाहर किया जा रहा है। छोटे से रिपोर्टर को भेज दिया होता, पता कर लिया होता, लेकिन नहीं, अग्रवाल कम्युनिटी के नाम को जो है वोटर लिस्ट से हटाया गया, हेडलाइन डाल दिया। अरविंद केजरीवाल ये हेडलाइन डाल दिया। अब पब्लिक को क्या मालूम कि नीचे क्या है नहीं है, क्या एलिगेशन लगाया है या क्या लगाया है, सत्यता है। प्रोपेगेंडा करवा दिया, माल खा लिया और एक झूठे को तुमने महापुरुष बना दिया। अदालत अब संज्ञान ले रही है। This is good, ये अच्छी बात है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का कोई भी नेता, आप लोगों ने तमाशा बना दिया, देश की जनता को आप लोग बेवकूफ समझते हो। कोई भी आ जाता है, कोई खटाखट खटाखट कह देता है, कोई कहता है विश्वगुरु बना देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, कोई आकर के कहता है कि हम तो बस बिल्कुल चांद पे लेके चले जाएंगे सारे हिंदुस्तान के लोगों को। तो ये जो अफवाह, झूठ और इस तरह की बातें करने वाले नेताओं के ऊपर ये जो गाज गिर रही है वो जरूरी है। एक और, एक और महाज्ञानी, पता नहीं उनको कौन कल बता दिया कि जो कश्मीरी पंडित हैं वो पीओके से आए हैं। भाई रंगा सियार को कितना भी आप रंग दो वो शेर थोड़ी बन जाएगा। इंटेलेक्चुअल बनने का ख्वाहिश है इनको, तो मामला इनका दो दो चल रहा है। एक अमित शाह के खिलाफ बयान दिया था, उसका Defamation Case, और एक सावरकर को लेकर के, तो उसमें नया डेवलपमेंट हुआ है। क्या खबर आई है? A case filed against Congress leader Rahul Gandhi for allegedly defaming Vinayak Damodar Savarkar has been transferred to a special court for MPs and MLA in Pune. In April last year, Savarkar's grandnephew Satyaki Savarkar filed a complaint before a magistrate court in Pune against Rahul Gandhi, MP for Raebareli in Uttar Pradesh, for allegedly making defamatory remarks against Savarkar in London on March 5th, 2023. ये मामला तो सावरकर का है। दूसरा एक और मामला है, the hearing in the defamation case against leader of opposition in the Lok Sabha Rahul Gandhi in a MP MLA court in this Uttar Pradesh district was postponed on Saturday due to health camp organized by Bar Council. The matter will now be heard on October 1st. दो केसेस, अमित शाह का केस और दूसरा ये सावरकर वाला केस। बुलाया गया है, बुलाया गया। ये खेल जो है ये चले। आप भाई, आपको कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम है, वैचारिक दिक्कत है, आप अटैक कीजिए, बात समझ में आती है।
इस देश में एक अलग तरह की कुरीति चल रही है। भाई, जिन लोगों ने देश की आजादी के लिए छोटा सा भी योगदान दिया, वो किसी भी पार्टी का हो, आप गाली गलौज करेंगे उसके लिए। और जब आप गाली गलौज करेंगे तो फिर नेहरू के ऊपर गाली गलौज होता है तो फिर सारा ये इकोसिस्टम, ये जेएनयू वाले, ये डीयू वाले, ये वामपंथी, ये लेफ्ट लिबरल कबाल, ये छाती पीटना शुरू कर देता है कि देखिए ये तो लुम्पनिज्म है। तो आप शुरू करोगे तो कोई ना कोई अंत करेगा। लेकिन ये जरूरी है कि इस तरह के चीजों के ऊपर कि जिसको भी जो मन आ रहा है अधकचड़ा ज्ञान लेकर के ये नेता बनते फिरते हैं और सब अचानक से इतिहासकार बन जाएंगे, सोशल साइंटिस्ट बन जाएंगे और कुछ से कुछ। और उस तरह के दलाल पत्रकारों का एक पूरा फौज है, ये रवीश कुमार, अजीत अंजुम, इस तरह के दलाल किस्म के लोग, वो उसको एम्पलीफाई करने में जुट जाएंगे। तो ये जो आज दो तीन खबरें आई है कोर्ट के मार्फत, ये बहुत ही सराहनीय है। नजर हमारी बनी रहेगी कि कोर्ट जिस तरीके से Sanjay Raut को उसकी बदजुबानी पे जेल भेजा है, इन लोगों के साथ भी कुछ कुछ इस तरह का हो तो बेहतर होगा, ताकि ये जो नेता है ये कम से कम पॉलिटिकल डिस्कोर्स को थोड़ा ठीक करेंगे। आप देखते रहिए capital tv, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।